Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को नेक्स्ट वन ईयर के लिए ऐसे कौन से स्टॉक का पोर्टफोलियो बनाया जाए जो कंबाइनली हमें अच्छा रिटर्न बनाकर दे सकता है, उन स्टॉक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। और अभी निफ्टी लाइफ टाइम हाई चल रहा है तो हमें किन बातों का ध्यान रखना है और अपना रिस्क मैनेजमेंट किस तरीके से रखना है वो भी मैं डिटेल से डिस्कस करूंगा। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन इस वीडियो को अगर आप लोगों ने एंड तक देखा तो आप लोगों को नेक्स्ट टू टू थ्री मंथ में क्या करना है आइडिया मिल जाएगा। बिकॉज निफ्टी हाई पर है, अगर बहुत ज़्यादा हाई वाले स्टॉक आप लोगों ने बाई कर लिए और निफ्टी में करेक्शन आता है तो आप लोग फंस जाएंगे। तो इसीलिए इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कोई भी स्टॉक में बाइंग से पहले अपने financial advisor से सलाह जरूर लीजिएगा। सबसे पहले हम लोग nifty 50 इंडेक्स का एनालिसिस करके देखेंगे। यहाँ पर आप लोगों को क्लियर नजर आ रहा है निफ्टी अपने लाइफ टाइम हाई पर है और बहुत सारे ऐसे स्टॉक है वो भी अपने लाइफ टाइम हाई पर रहेंगे। तो हमें अब क्या करना है, हमें ये करना है कि निफ्टी हाई पर है और स्पेशली स्मॉल कैप और मिड कैप, स्मॉल कैप और मिड कैप के जो स्टॉक हैं वो भी लगातार ऊपर की तरफ चल रहे होंगे। तो उन स्टॉक्स में स्विंग ट्रेडिंग अगर आप लोग करते हैं यानी कि पोजिशनल ट्रेडिंग, तो आप लोगों को ज्यादा हाई प्राइस वाले, हाई प्राइस ऐसा नहीं कि नंबर में बड़े हो, यानी कि लाइफ टाइम हाई चल रहे हो, ऐसे स्टॉक में पोजीशन बनाने से अभी आप लोगों को बचना है। नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिएगा, बिकॉज निफ्टी में अगर करेक्शन आता है तो सबसे पहले ये वाले जो छोटे स्टॉक होंगे इनमें लोअर सर्किट लगने स्टार्ट हो सकते हैं। तो पहले से ही ये सिचुएशन आप लोग अवॉइड कर सकते हैं। अब निफ्टी का देखते हैं, अगर मार्केट में थोड़ा सा भी ऊपर नीचे होता है तो यहां से सीधा सीधा ये ब्लैक कलर की लाइन मैंने लगा कर रखी है, अ, 4.64 परसेंटेज और इजीली 6 परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिल सकता है। और 6% अगर निफ्टी में करेक्शन होता है, देखिए गारंटी नहीं है कि होगा ही होगा करेक्शन, लेकिन अगर होता है तो हमें अपना पोर्टफोलियो इस तरीके से मैनेज करके रखना है कि ज्यादा डेंट ना आए पोर्टफोलियो पर, और जब भी निफ्टी रिवर्स हो तो हमारे स्टॉक चलने स्टार्ट हो, और जो हम 10 स्टॉक का पोर्टफोलियो बनाएंगे कंबाइनली वो भी पूरा पोर्टफोलियो हमें एक अच्छा रिटर्न बनाकर दे सकता है। वो कब होगा? वो तभी होगा जब अच्छे स्टॉक्स को अच्छे प्राइस पर बाय करोगे। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, because next two to थ्री मंथ में बड़े इवेंट्स आने वाले हैं। सबसे बड़ा इवेंट इलेक्शन आने वाला है। तो यहाँ से अब निफ्टी क्या हो सकता है? हो सकता है यहाँ से ऊपर की तरफ चलना स्टार्ट कर दे और हाई बनाता जाए, या फिर क्या हो सकता है इस तरीके से कॉन्सोलिडेट हो जाए, या फिर नीचे आकर इस रेंज के अंदर ही फंस जाए। ये तीन सिचुएशन हो सकती है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। nifty 50 का मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया, ज्यादा एनालिसिस नहीं करना है। निफ्टी हाई पर है तो स्मॉल कैप मिड कैप के स्टॉक्स में आप लोगों को पोजीशन बनाने से अभी बचना है, और जब नीचे गिर जाएंगे स्मॉल कैप मिड कैप, मैं ऑलरेडी वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा, ठीक है। अब मार्केट लीडर स्टॉक की तरफ चलते हैं कि हम ऐसे स्टॉक ढूंढेंगे निफ्टी लाइफ टाइम हाई पर है लेकिन स्टॉक्स नीचे चल रहे हैं, तो वैसे स्टॉक्स में अगर निफ्टी बैंक में हम लोग जाते हैं तो आप लोग सभी बोलेंगे H D F C bank limited का स्टॉक अभी तक नहीं चला है, तो हम लोग डिस्कस क्यों कर रहे हैं। एच डी एफ सी बैंक को अगर हम लोग देखते हैं तो पिछले तीन साल से अगर देखें तो कोई रिटर्न बनाकर नहीं दिया है, लेकिन अगर आप लोग स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो आप लोगों को बहुत अच्छा रिटर्न मिलता है। जो मैंने लाइंस लगाई है वो आप लोग देखिएगा, तीन साल में कुछ भी रिटर्न नहीं दिया, यहां हमने देखा ऑलमोस्ट इस सपोर्ट जोन के आसपास बाई किया, हमें रिटर्न मिला, हमें रिटर्न मिला यहां से कितना मिला, बीस परसेंटेज का। फिर नीचे आया स्टॉक, फिर हमने यहां बाई किया, हमें रिटर्न मिला फिर से तेईस परसेंटेज का। फिर नीचे स्टॉक आया और फिर से स्टॉक को बाई किया, हमें रिटर्न मिला चौबीस परसेंटेज का। स्टॉक फिर से नीचे आया है और अभी हम लोग बाय कर सकते हैं, और यहां से स्टॉक में पोटेंशियल सीधा सीधा आप लोग पंद्रह परसेंट ये मानकर चलिए, और यहां पर जाएगा तो बीस परसेंटेज का रिटर्न वापस से मिलने का इसमें चांस है। तो देखिए जो भी आप लोग रिटर्न देखते हैं ना, पिछले तीन साल में एच डी एफ सी बैंक ने कुछ भी रिटर्न नहीं बनाकर दिया है, वो उन लोगों के लिए है जिसने यहां पर बाय कर लिया और सिर्फ और सिर्फ होल्ड करके रखा, ऊपर के प्राइस पर गया तब सेल नहीं किया, उन लोगों का यहां पर जीरो परसेंट रिटर्न बन रहा होगा। अदरवाइज स्विंग्स और पोजिशनल आप लोग करते हैं तो आप लोगों को हमेशा एच डी एफ सी बैंक अच्छा रिटर्न बनाकर दे सकता है। तो अभी वापस से अपॉर्चुनिटी बनी है एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन के आसपास से। बाइंग स्ट्रेटेजी क्या रहनी चाहिए, फोर्टीन थर्टी पर सपोज बाई किया, यहां से दस परसेंट अगर फॉल हो जाए तो एक हमें एवरेज लगाना है ऑलमोस्ट इसके आसपास में। अगर नीचे गिरता है, ये देखिए इंपॉर्टेंट, यहां पर भी ये सपोर्ट है, ये वाला ही जोन बन रहा है दस परसेंट के आसपास का, बस उसके बाद स्टॉक को छोड़ देना है। इजीली twenty five to thirty percent one year में बन सकते हैं। एच डी एफ सी बैंक में ये साइकोलॉजी आप लोगों को रखना है। लेवल्स नोट डाउन करके रख लीजिएगा, ये दोनों सपोर्ट लेवल और ये दोनों रेजिस्टेंस लेवल, ठीक है। कुछ भी नहीं है, एच डी एफ सी बैंक का प्रॉफिट भी अच्छा है, बैलेंस शीट अच्छी नजर आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है।
नेक्स्ट अगर बैंक देखें तो कोटक बैंक। अब कोटक बैंक में देखिए, सपोज यहाँ पर किसी ने बाय किया होता और होल्ड करके ही रखा होता तो अभी यहाँ पर कुछ भी रिटर्न नहीं मिल रहा होता। लेकिन मेरी स्ट्रेटेजी से अगर आप लोगों ने बाय किया होता तो आप लोग देखें 20%। फिर देखिए सपोज यहाँ बाय कर दिया, टाइम ज्यादा लगा लेकिन फिर से एक 20% का रिटर्न मिला। फिर से देखिए, फिर से यहाँ स्टॉक नीचे आया है, अब क्या मिलेगा, 20% का ट्रेड बन चुका है कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर। बाइंग स्ट्रेटेजी क्या, करंट प्राइस पर बाय, 10% नीचे एवरेज और लीव इट। ठीक है, दो स्टॉक मैंने आप लोगों को बता दिए। अब देखिए इसी में आईसीआईसीआई बैंक है। अब आईसीआईसीआई बैंक को अभी हम अवॉइड करेंगे because life time high पर चल रहा है। nifty नीचे गिरेगा तो ये तेजी से नीचे गिरेगा, ठीक है, इसलिए हम अभी कौन से स्टॉक बाय कर रहे हैं जो ऑलरेडी लो प्राइस पर है, अभी नहीं चल रहे हैं, लेकिन nifty नीचे गिरकर वापस से रिवर्स करेगा तो ये स्टॉक जो पहले होंगे जिनमें मोमेंटम अच्छा आ सकता है और हम कॉन्फिडेंटली स्टॉक को होल्ड कर सकते हैं। दो स्टॉक बता दिए। अब nifty 50 टॉप 10 में एक हिंदुस्तान यूनिलीवर भी है। अब हिंदुस्तान यूनिलीवर में देखिए, इसमें भी सेम सिचुएशन, बाय करके होल्ड करके रखा होता तो कुछ भी नहीं मिलता। लॉन्ग, आप एक्स्ट्रा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं 5 साल से 10 साल के लिए तो सब रिटर्न अच्छा बन जाता है, लेकिन अभी इन 2-3 सालों के अंदर अगर आप लोगों ने सिर्फ स्टॉक को होल्ड करके रखा है तो पैसा नहीं बना होगा आप लोगों का। जिन स्टॉक्स के मैं आप लोगों को नाम बता रहा हूं, देखिए ये स्टॉक इस तरीके से रिटर्न देते हैं, 12% का रिटर्न दिया। फिर देखिए स्विंग्स में खेलते हैं हम लोग, 12% का फिर रिटर्न दिया। अब देखिए स्टॉक यहाँ आया, सपोज मैंने सोचा यहाँ बाय कर लिया, ठीक है, अब यहाँ से, अ, 11 टू 12% चांस है, अभी थोड़ा नीचे चल रहा है, तो स्ट्रेटेजी सेम रहने वाली है। बाइंग प्राइस यहाँ से 10% नीचे, एक एवरेज, और, और ज्यादा रिटर्न बनाना है तो दो बार अगर एवरेज कर लिया तो एक दूसरे डीमेट अकाउंट में ये जब नीचे आ जाए तो यहाँ पर फ्रेश एंट्री ले, ले लीजिएगा, वो पोर्टफोलियो में शानदार रिटर्न बन जाएगा आप लोगों को। बिकॉज ये जब 10% नीचे गिरता है ना, वापस से जब रिवर्स होगा ना, बेस प्राइस 2180 हो जाएगी, तो यहाँ से जब ये टारगेट मिलेगा ना तो आप लोगों का 25 से 30% हो जाएगा। ये बेसिक मैथ से आनी चाहिए। अब आईटीसी है, हम बहुत दिनों से अवॉइड कर रहे थे, लेकिन आईटीसी अब हमारे बाइंग रडार में आ चुका है। आईटीसी को करंट प्राइस पर एंट्री की जा सकती है। 390 का अच्छा सपोर्ट है, 370 का अच्छा सपोर्ट है, दैट्स इट. उसके बाद बाय करके छोड़ देना है। और करंट प्राइस पर भी एंट्री करते हैं तो यहाँ से सीधा सीधा एक 17% और लाइफ टाइम हाई के आसपास बात करते तो 20% का रिटर्न बनाने के लिए आईटीसी रेडी है, ठीक है। तो ये हमारे चार स्टॉक हो गए। रिलायंस अभी हाई पर चल रहा है, अवॉइड करेंगे। देखिए कंपनी का नाम अच्छा होना ही सही नहीं है, है ना, सही प्राइस पर बाय करना जरूरी है। देखिए रिलायंस में एंट्री हम लोगों ने ली थी, टारगेट अचीव हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, बाहर निकल गए, दूसरे स्टॉक में एंट्री करेंगे।
उसके बाद हम लोग आईटी सेक्टर को अभी अवॉइड करेंगे। निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करते हैं तो bajajfinserv एक अच्छे प्राइस पर हमें अवेलेबल हो रहा है, पैटर्न बना हुआ है, टारगेट देने के लिए रेडी है। करंट प्राइस से अगर हम लोग देखते हैं तो सीधा सीधा जो पहला टारगेट होने वाला है वो तेरह पंद्रह परसेंटेज का होने वाला है, दूसरा टारगेट थर्टी परसेंट के आसपास ऑलमोस्ट मिल सकता है। तो नेक्स्ट वन ईयर के लिए ये स्टॉक भी अच्छा रहने वाला है। नेक्स्ट स्टॉक है bajajfinance का। bajajfinance आप लोग देख सकते हैं क्लियर कट एक रेंज के अंदर चल रहा है। ये देखिए, ये वाली रेंज और ये वाली रेंज। देखिए फंडामेंटल ऑलरेडी मैं देख चुका हूं, इन कंपनीज की बैलेंस शीट और प्रॉफिटेबिलिटी बहुत अच्छी है, इसलिए हम लोग सपोर्ट पर बाय कर रहे हैं, अदरवाइज सपोर्ट टूट जाते हैं। अब ये स्टॉक इस तरीके से चल रहा है, देखो इस तरीके से। अब इस स्टॉक में क्या करना है, सपोज यहां पर एक रिवर्स हुआ था ट्रेंड, यहां पर हम लोगों ने एंट्री कर ली, यहां से ही रिवर्स होता है तो सीधा सीधा 22% का। अगर यहां से नीचे गिर जाए तो क्या करना है, नीचे गिर जाए तो 10% के पर एवरेज करना है, और 10% पर एवरेज नहीं कर पाओ तो ये सपोर्ट लाइन मैंने आप लोगों के लिए लगा दी है 5534। और इसी के साथ मुझे एक चीज दिख गया है तो मैं आप लोगों को बता देता हूं, आप लोगों को ध्यान रहेगा, हमेशा बॉटम स्टॉक में एग्जैक्ट बॉटम हम नहीं पकड़ सकते, लेकिन जब भी डाइवर्जेंस वाली सिचुएशन आ जाती है, डाइवर्जेंस यानी क्या होता है, देखिए स्टॉक ने लो लगाया, यहां पर आरएसआई ने भी लो लगाया, यहां इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं, रुकिएगा, थोड़ा सा ऊपर किया हमने, और आरएसआई ने भी यहां पर लो लगाया, आप लोग देखें आरएसआई ने भी लो लगाया। अब इस लो को प्राइस ने तो ब्रेक कर दिया, लेकिन आरएसआई ने ब्रेक नहीं किया। इसका मतलब क्या है, बड़े इन्वेस्टर्स जो हैं इस स्टॉक में क्वांटिटी उठा रहे हैं। ये बना डाइवर्जेंस, अपोजिट में बनता है, इसको बुलिश डाइवर्जेंस हम लोग बोलते हैं। और ये इंडिकेशन होता है कि स्टॉक में अब लोग बाय कर रहे हैं स्मार्ट इन्वेस्टर। तो यहां से हम लोग 10% का एक गैप रखते हैं, जिससे हम लोग क्या करें कि इस पूरे स्टॉक में मैनेज कर सकते हैं अपनी रिस्क को। अगर नीचे भी गिरता है तो यहां से अच्छी पोजीशन बन सकती है। तो मैंने ऑलमोस्ट आप लोगों को छह स्टॉक बता दिए हैं। सातवां स्टॉक hdfclife insurance से रहेगा, और hdfclife insurance में भी अगर हम लोग बात करें तो सेम ही सिचुएशन है, स्टॉक फ्लैट है, ये ऊपर जा रहा है और ये डबल बॉटम बनने की तैयारी है। आप लोग देखें ये जो यहाँ से नीचे गिरा है ये इस तरीके से डब्ल्यू बन रहा है, और यहाँ को ब्रेक करेगा तो 690 तक जा सकता है, और 690 तक सीधा सीधा एक आप लोगों के पास 16% का टारगेट है। और जब ये रेंज ब्रेक होगी तो आप लोगों के सामने एक सीधा सीधा पैटर्न बनने का कोशिश करेगा, वो बात की बात है। लेकिन यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से इसके लाइफ टाइम हाई तक को भी अगर हम लोग देखते हैं तो 27 टू 30% इजीली यहाँ पर मैनेजेबल है।
तो नेक्स्ट वन ईयर के लिए भी अच्छा स्टॉक होने वाला है, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं निफ्टी एफएमसीजी के अंदर बात करते हैं तो मैरिको। अब मैरिको की अगर बात करते हैं तो मैरिको में बाइंग ट्रेड बनाए, एक सपोर्ट यहाँ बनता है, दूसरा सपोर्ट मैक्सिमम टेन परसेंट के फॉल पर ही बाय करें आप लोग अगर करते हैं। यहाँ से सीधा सीधा एक स्विंग ट्रेड में पाँच परसेंटेज का टारगेट, फिर तेरह परसेंटेज और लाइफ टाइम हाई पंद्रह परसेंटेज का। नीचे गिरता है तो हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है। नेक्स्ट स्टॉक डाबर इंडिया का होने वाला है और डाबर इंडिया और वीडियो तक आप लोग एंड तक बने हुए हैं तो मैं आप लोगों को लास्ट एक एग्जांपल भी बताऊंगा अगर आप मेरे ओल्ड सब्सक्राइबर है। एक ऐसा स्टॉक था जो चल नहीं रहा था और मैं आप लोगों को बोलता था चार हजार हो जाएगा, चार हजार हो जाएगा, वो स्टॉक हो चुका है ऑलमोस्ट चार हजार, तो मैं उसकी केस स्टडी भी आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। तो डाबर इंडिया में देखिए कितनी अच्छी एक रेंज में घूम रहा है, देखो इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, इसके फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, इसलिए देखिए ये वाला स्टॉक फिर से यहाँ जाने के लिए रेडी है। ये जो स्ट्रेटेजी मैं आप लोगों को बता रहा हूं ना, ये हर स्टॉक में ट्राई नहीं करनी है। इन कंपनी का बिजनेस अच्छा होना चाहिए, बैलेंस शीट अच्छा होना चाहिए और प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए, तब जाकर ये सपोर्ट काम करते हैं। अदरवाइज सौ में से मानकर चलिए सत्तर से अस्सी कंपनी में ये सपोर्ट टूटकर बहुत ज्यादा कंपनियां नीचे गिर जाती है, बिकॉज उन कंपनी के प्रॉफिट अच्छे नहीं होते हैं, उन कंपनी का बिजनेस अच्छा नहीं होता है। तो छोटे स्टॉक में ये वाली स्ट्रेटेजी ट्राई नहीं करनी है। ऑलमोस्ट हमारे नौ स्टॉक हो चुके हैं और फार्मा सेक्टर को अभी हम लोग अवॉइड करेंगे। ऑटो सेक्टर ऑलरेडी हाई चल रहा है, इसमें भी बालकृष्णा मार्केट लीडर है, लेकिन अभी हम लोग अवॉइड कर रहे हैं इसको। और मैं आप लोगों को फुटवियर सेक्टर के अंदर अगर हम लोग देखें, bataindia मार्केट लीडर है। bataindia अगर आप लोग देखेंगे तो एक बहुत अच्छे प्राइस पर, और इसमें भी डाइवर्जेंस बन रहा है, ठीक है। करंट प्राइस से सीधा सीधा देखिए सत्रह परसेंटेज, उसके बाद पच्चीस और उसके बाद फोर्टी। तो नेक्स्ट वन ईयर के लिए bataindia का स्टॉक अच्छा रहने वाला है, ठीक है। दस स्टॉक हो चुके हैं। अब relaxofootwear हमारा स्टॉक अभी चल नहीं रहा है। किसी ने अगर होल्ड करके रखा है यहां से 2021 से तो जीरो परसेंट रिटर्न बन रहा होगा, और ऊपर गया था यहाँ बेच नहीं पाए तो फ्रस्ट्रेट हो चुके होंगे आप लोग, ठीक है। अब ये स्टॉक में देखिए एक अच्छी एक कंसोलिडेटेड जोन बन रहा है, एट जीरो एट का अच्छा सपोर्ट है, यहाँ से सीधा सीधा सोलह परसेंट और इसके बाद देखिए फोर्टी थ्री परसेंटेज का टारगेट, ठीक है। तो नेक्स्ट वन ईयर के लिए bataindia और relaxofootwear अच्छा है। और भी स्टॉक बता देता हूँ बिकॉज मुझे टाइम नहीं मिलता है, मैं सैटरडे या संडे को एक वीडियो ही बनाता हूँ, बिकॉज यहाँ पर मेरा ट्रेडिंग से हो जाता है पैसा, इसलिए मुझे ज़्यादा लालच है नहीं कि वीडियो ज़्यादा बनाऊंगा व्यू ज़्यादा आएंगे। तो जब भी मुझे टाइम मिलता है और जब ऐसी सिचुएशन बनी स्टॉक्स में तो लगातार वीडियो भी बना दूंगा मैं। तो वियर वर्लपूल के अंदर मैं इसको वियरपूल बोलता हूँ तो बहुत जने कमेंट बॉक्स में लिखते हैं कि प्रोनाउंस भी करने नहीं आता, प्रोनाउंस करने से कुछ नहीं होता, रिटर्न बनना चाहिए, पैसा बनाना आना चाहिए stock market में। यहाँ से सीधा सीधा इसके अंदर 40 परसेंट का टारगेट बन रहा है वर्लपूल के अंदर, तो नेक्स्ट वन ईयर के लिए ये भी एक अच्छा स्टॉक है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को केस स्टडी बताता हूँ H D F C A M C की। H D F C A M C ये स्टॉक जब यहाँ था ना, यहाँ पे, यहाँ पर बोल रहे थे स्टॉक चल नहीं रहा है, चल नहीं रहा है, 2021 से ऑलमोस्ट 2023 तक स्टॉक नहीं चला एक साल तक। अब हमारी स्ट्रेटेजी, ये रेंज मैंने जो ड्रॉ की थी, उस स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखते हैं तो देखिए नीचे गिरा था, यहाँ बाय किया था और यहाँ से इतना रिटर्न मिला था हमें ऑलमोस्ट वन ईयर के अंदर 63 परसेंट का रिटर्न मिल गया। अब सेम ही सिचुएशन हम लोगों ने यहाँ अप्लाई की थी। अब इस बार क्या हुआ, इस बार ये हुआ कि 493 डेज यानी कि 500 डेज तक हमें रिटर्न ही नहीं मिला। लेकिन फिर यहाँ जब मैंने नजर डाला तो 705 दिन के अंदर 62 परसेंटेज का रिटर्न है, यानी कि ऑलमोस्ट दो साल के अंदर 30 परसेंट का रिटर्न मेंटेन हो गया। तो होल्ड करने की कैपेसिटी होनी चाहिए। और ये कब कर सकते हैं, आपका जितना भी टोटल पोर्टफोलियो है उसका पाँच से आठ परसेंट, फाइव टू एट परसेंट से ज्यादा एक स्टॉक में हमारा पैसा नहीं लगना चाहिए। स्टार्टिंग में सपोज तीन से चार परसेंट पैसा लगा दिया बाइंग पे, फिर दस परसेंट नीचे गिरता है, तीन से चार परसेंट निकाल, आ, तीन से चार परसेंट फिर पैसा लगा दिया, तो टोटल आठ परसेंट आप लोगों का पैसा इन्वेस्ट हो गया एक स्टॉक में। फिर दूसरे स्टॉक में भी इसी तरीके से किया, तीसरे स्टॉक में भी इस तरीके से किया। इस तरीके से अगर आप अपना पोर्टफोलियो बनाते हैं तो वन ईयर में आप लोग देखेंगे आप लोग ओवरऑल प्रॉफिटेबल रहेंगे। बिकॉज कोई स्टॉक जल्दी चलता है, कोई स्टॉक लेट चलता है, लेकिन कंपनी का बिजनेस अच्छा होता है तो इन द एंड मार्केट को ऊपर ही जाना है। तो ये सारे स्टॉक मैंने आप लोगों को बताया। H D F C A M C में अभी करंट प्राइस पर बाय करना चाहिए तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी स्टॉक बता दिए हैं जो नीचे चल रहे हैं। अब आप लोगों को क्या करना है, इन कंपनीज की वेबसाइट पर जाना है, बिजनेस को देखना है, financial advisor से सलाह लेना है, उसके बाद ही फाइनल डिसीजन लेना है। बिकॉज ये सारे स्टॉक जो है मेरी रिकमेंडेशन नहीं है, मेरे पोर्टफोलियो के अंदर है, फिर भी मैं आप लोगों को बता रहा हूं, आप लोग एनालिसिस कीजिए और आप लोगों को कन्विक्शन लगता है बिजनेस में तभी आप लोग इन स्टॉक्स में पोजीशन ले सकते हैं। Thank you for watching this video. Video बड़ा हो गया लेकिन लर्निंग जरूरी है, साथ में स्ट्रेटेजी भी पता चली आप लोगों को और नेक्स्ट वन ईयर के लिए क्या व्यू रहना चाहिए, और इलेक्शन के टाइम पर अगर करेक्शन आता भी है तो ये दस परसेंट वाला जो फॉर्मूला है हमारा और ऑलरेडी लो पर बाय कर रहे हैं तो हम लोग मैनेज कर जाएंगे अपने पोर्टफोलियो को। Thank you.